दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल ग्यानोके में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि केंद्री विद्याले में एडमिसन के बाद आपको कौन-कौन से डॉकुमेंट्स आपके पास होना जरूरी है एडमिसन के लिए क्या-क्या डॉकुमेंट्स आपसे मांगे जाएंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि रिजल्ट कब आ रहा है जो रिजल्ट है कक्षा एक का 18 अप्रेल 2022 को सोमबार को आने वाला है अब दोस्तों आपको बताते हैं कि कौन-कौन से डॉकुमेंट्स आपको चाहिए होंगे एक कक्षा एक के एडिमसन के लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह इसी महिने का नौटिस है के अंदर विद्याले का कि कौन-कौन से डॉकुमेंट्स आपको चाहिए इसका link भी आपको नीचे देखने को मिल जाएगा description में और यहाँ आप देख सकते हैं previous सूचना और आवस्यक दस्तावेजों की सूची सबसे पहले concert documents है मूल आवेदन पत्र यानि कि जब आपने apply किया होगा तो registration form के बाद आपको print करने का option मिलता है वो आपको print करके साथ में ले जाना है बच्चे की दो photo यहाँ पे दियावा है और जन्म प्रमाण पत्र की photocopy आवास पता यानि residence proof का photocopy बच्चे का अधर card उसकी भी photocopy blood group की report उसकी भी photocopy बच्चे का जाती प्रमाण पत्र उसकी photocopy certificate को अगर admission हो जाता है उस certificate को लगाने की बाद 90 दिन के अंदर अंदर बच्चे का जाती प्रमाण पत्र आपको देना होता है तो यह जो documents हैं यह हैं इसके बाद अभिभावा का शेवा प्रमाण पत्र अगर government जाप करते हैं तो service certificate यानि की शेवा प्रमाण पत्र यह आपको देना होगा अस्तानांतर प्रमाण पत्र यानि transfer certificate यह आपका government office जहां कि आप काम करते हैं वहां से आप कई बनता है तो यह आप पहले से ही बना के रखें अगर आपने apply किया वह तो अभिवावक की payslip government जो employee है उनको अपनी last month की payslip देनी होगी इसके बाद परिवार रेजिस्टर परिवार रेजिस्टर जो होता है वह आपको नगर निगम में या ग्राम पंचायत काराले से मिलता है उसकी एक photocopy देनी है इसके बाद सूचना दस्तावेजों की सत्यता सम मंधी घुसना पत्र एक declaration आपको देना है कि जो भी आपने document दिये हैं वो सारे सही है और उनकी गलत होने पर आपके बच्ची का पातरता खत्म की जा सकती है या रद की जा सकती है इसके बाद यदि प्रवेज सूची में नाम आता है तो मूल अस्तानांतरन पत्र यानि की ज लास्ट वाला जो यह मैंने भी बताया तेर्मा पॉइंट यह आपका उन बच्चों के लिए है जो कक्षा एक से आगे के लिए एडमिसन ले रहे हैं क्योंकि उनको टी सी लेनी होगी टी सी कटवा के और फिर से केंदर विद्याले में एडमिसन लेना होगा तो यह उनके ल होती है तो फिर आपका एडमिसन रद किया जा सकते हैं और यह जो है सारे डॉकुमेंट्स आपको तयार करने हैं इन में से जो कक्षा एक के लिए जो आविशक डॉकुमेंट्स हैं आपका जैसी के मैंने बताया बार में पॉइंट तक के जो डॉकुमेंट्स हैं सारे कंपल लिए हैं जाति प्रमान पत्र जो है बच्चे का तब लगेगा अगर आप स्टूल कैटिगरी से हैं तो यह डॉकमेंट्स दोस्तों आपको पहले से बना लेने हैं और यह डॉकमेंट्स आपको स्कूल में जमा कराने हैं एड्मिसन के वक्त तो दोस्तों यह किंद्र विद्य एडमिसंस रिलेटेड ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जुरूर बताएगा और के विएस एडमिसंस रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेस्टन है आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे हमारी चैनल को ल झाल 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 झाल